हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन के विकास की, और इस विकास में हम बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में। जी हाँ, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। ये क्लास ट्वेल्थ के साथ साथ ग्रेजुएशन और बीए ऑनर्स या बीए प्रोग्राम सभी के लिए समान रूप से उपयोगी होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसे शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो को देख सकें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन के विकास की। और अंतर्राष्ट्रीय संगठन के विकास में जो सबसे महत्वपूर्ण संगठन या आप कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन था, वो था 1648 ईस्वी का वेस्टफेलिया कांग्रेस संगठन। जी हाँ, वेस्टफेलिया, जी हाँ, वेस्टफेलिया कांग्रेस संगठन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण संगठन माना जाता है। या आप कह सकते हैं कि यहीं से ही अंतर्राष्ट्रीय संगठन की शुरुआत मानी जा सकती है। इसके बाद अगर हम बात करें तो 1815 ईस्वी में, यहाँ 1815 ईस्वी में वियना कांग्रेस का आयोजन किया गया। यानी जब वाटरलू के मैदान में नेपोलियन की पराजय हो जाती है, उसके बाद वियना कांग्रेस का आयोजन किया जाता है और इसमें यूरोप की राजनीतिक समस्याओं के समाधान करने का प्रयास किया गया। इसके बाद बात करें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ बात है वो है कंसर्ट ऑफ यूरोप। जी हाँ, concert of Europe, concert of Europe. इसमें क्या होता है कि इसमें यूरोप में भावी शांति और व्यवस्था बनाए रखने हेतु तो यूरोप की संयुक्त व्यवस्था यानी concept of concert of Europe स्थापित की गई और युद्ध को टालने का प्रयास किया गया। इसके बाद हम बात करें तो 1899 और 1907 का हेग शांति सम्मेलन। जी हाँ, हेग शांति सम्मेलन ये कब होता है? 1899, 1899 और 1907 ईस्वी को। और इस सम्मेलनों ने भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन विकास में पर्याप्त योगदान दिया। इसकी अगर हम बात करें, क्योंकि ना प्रथम एक सम्मेलन में ही अंतर्राष्ट्रीय विवादों के शांतिपूर्ण ढंग से समाधान करने के लिए पंच निर्णय को अपनाने पर जोर दिया गया, है ना, यानी समूह के निर्णय को अपनाने को योगदान दिया गया। और इस हिसाब से देखें तो विश्व का सबसे प्रथम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संघ कौन था? वो था राष्ट्र संघ, है ना, राष्ट्र संघ, जिसकी स्थापना फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद 1920 ईस्वी में की गई थी, है ना। और किंतु राष्ट्र संघ के बाद फिर भी विश्व में लगातार युद्ध होता रहा और आक्रामक कार्रवाइयाँ होती रहीं, जिसने दूसरे विश्व युद्ध को जन्म दे दिया। और दूसरे विश्व युद्ध के बाद संयुक्त राष्ट्र संघ की संज्ञा दी गई, यानी इसी जिसे राष्ट्र संघ हम कहते हैं ना, इसी राष्ट्र संघ का ही नाम परिवर्तन करके क्या रख दिया गया, संयुक्त राष्ट्र संघ। और इसकी स्थापना कब होती है? 24 अक्टूबर 1945 को। हालांकि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना में जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान होता है दोस्तों, वो होता है अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का। जी हाँ, ध्यान रखना, अमेरिकी राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का नाम सबसे महत्वपूर्ण लिया जाता है, ठीक है। और जिस प्रकार से अगर हम राष्ट्र संघ की स्थापना की बात करें, राष्ट्र संघ में किसके महत्वपूर्ण योगदान था, वो था वुडरो विल्सन का। ये भी एक अमेरिकी राष्ट्रपति थे वुडरो विल्सन। इसी प्रकार से संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना में फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट का योगदान था। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की बात करें तो इसके लिए संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में 1 जनवरी 1942 को ब्रिटेन, सोवियत संघ, चीन और अन्य 26 मित्र राष्ट्रों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन हुआ, जिसमें यह निर्णय लिया गया कि ये जो राष्ट्र ना एक इकट्ठा होकर धुरी राष्ट्रों के खिलाफ, जी हाँ, धुरी राष्ट्रों के खिलाफ एक संगठन का निर्माण करेंगे और इसी संगठन के माध्यम से सामना करेंगे। और इस संगठन को संयुक्त राष्ट्र अथवा UNITED NATION नाम किसने दिया था? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट ने। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए दोस्तों, आई होप मैं आपको समझाने में सफल हो पाया हूँ यहाँ तक। अब अगर बात करें तो संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब होती है? 24 अक्टूबर 1945 को, और इसी दिन 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ के दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र पर कितने सदस्य राष्ट्र ने हस्ताक्षर किए थे? तो उस समय 50 राष्ट्रों द्वारा हस्ताक्षर किया गया था। कब किया गया था हस्ताक्षर? 26 जून 1945 को। हालांकि पोलैंड का प्रतिनिधि अधिवेशन में नहीं शामिल हुए थे और उसके उसने उसने बाद में भी हस्ताक्षर किया, और इसलिए हम कहते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के चार्टर में इक्यावन सदस्यों के हस्ताक्षर किए गए थे पोलैंड को लेकर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो हमारा सबसे बड़ा टॉपिक है, अगर भारत की बात करें तो भारत की तरफ से संयुक्त राष्ट्र संघ में किसने भाग लिया था? तो भारत की तरफ से भाग लेने वाले थे कौन? श्री, जी हाँ, श्री एम ए रामास्वामी मुदलियार इस सम्मेलन में भाग लिए थे और वो 50 प्रतिनिधियों में शामिल थे जिन्होंने इस पर घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किया था। अब संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक चिन्ह की बात करें, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रतीक चिन्ह की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो प्रतीक चिन्ह है दोस्तों वो पहली बार कब स्वीकार किया गया? 7 दिसंबर 1946 को इसे स्वीकार किया गया। और इसमें प्रतीक चिन्ह में क्या क्या है? तो प्रतीक चिन्ह में है एक दिग्सात्मक स्वरूप विश्व मानचित्र को दर्शाया गया है, जिसमें उत्तरी ध्रुव को केंद्र में दर्शाया गया है और मानचित्र के दोनों ओर जैतून की पत्तियों को दर्शाया गया है। यानी जो जैतून की जो पत्तियां किसके माध्यम से? क्रॉस के माध्यम से, ठीक है, दो पत्तियों को क्रॉस के रूप में दर्शाया गया है, ठीक है, जो आपस में इस तरह से क्रॉस के रूप में बनी हुई हैं। चित्र में प्रदर्शित मानचित्र जो है 60 डिग्री देशांतर की ओर है और वह पांच गोलों में दर्शाया गया। जो चित्र मानचित्र विश्व का वो पांच गोलों में इस तरह से दर्शाया गया है, ठीक है। और जैतून की दो पत्तियां किसके प्रतीक हैं? तो जैतून की दो पत्तियां हैं वो शांति का प्रतीक है, जिसके किसका है? शांति का प्रतीक है। और अगर मानचित्र की बात करें, जो विश्व मानचित्र किसका प्रतीक है? तो वो विश्व का जो मानचित्र है वो शांति एवं सुरक्षा का प्रतीक। किसका? शांति एवं सुरक्षा का प्रतीक है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य की बात करते हैं। जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख उद्देश्य अगर बात करें तो उद्देश्य की जो कल्पना की गई है संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र के चार्टर में अनुच्छेद एक में इसके कुछ उद्देश्य दिए गए हैं। पहला उद्देश्य क्या सबसे महत्वपूर्ण, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखना। इसके अलावा समान अधिकार और लोगों को आत्मनिर्णय के सिद्धांत के आधार पर देशों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों का विकास करना, यानी जो विश्व आपस में लड़ते हैं उनके बीच मैत्रीपूर्ण संबंध का विकास करना किसका उद्देश्य है? संयुक्त राष्ट्र संघ का। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक और मानवीय समस्याओं के समाधान के लिए सहयोग करना भी संयुक्त राष्ट्र संघ का एक उद्देश्य है। निरस्त्रीकरण और नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की स्थापना करना क्या है, यानी विश्व में हथियार को बढ़ावा ना देना, हथियार को समाप्त करना, निशस्त्रीकरण करना, ये सब किसका उद्देश्य है? संयुक्त राष्ट्र संघ। क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद देखें तो विश्व में लगातार हथियारों की होड़ बढ़ी है और जो शीत युद्ध के कारण भी रही। इसके सिद्धांत की बात करें तो सिद्धांत के संयुक्त राष्ट्र संघ अनुच्छेद दो में दिया गया है। सिद्धांत क्या है? यह सभी सदस्य देशों की प्रभुत्ता की समानता पर आधारित है, है ना। और सभी सदस्य देश घोषणा पत्र में वर्णित अपने कर्तव्यों का क्या करेंगे? निर्वहन करेंगे, हमेशा उसका काम करने में प्रयास करेंगे। और संयुक्त राष्ट्र यह भी सुनिश्चित करेगा कि ऐसे देश जो कि उसके सदस्य नहीं हैं, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए उसके सिद्धांतों के अनुरूप ही व्यवहार करें। वर्तमान में अगर हम बात करें तो संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देशों की संख्या 193 है। वो उन्नीस सौ तिरा, एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं किसके? संयुक्त राष्ट्र संघ के। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र संघ कुछ आधिकारिक भाषाएं हैं दोस्तों। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो आधिकारिक भाषा है उसका कौन कौन है? चीनी, यानी चीनी भाषा है, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी, अरबी और स्पेनिश। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रयोग की जाने वाली जो आधिकारिक भाषा है वो कुल छः भाषाएं हैं। उसमें चीनी है, अंग्रेजी है, फ्रेंच है, रूसी, अरबी, ये भी और स्पेनिश शामिल हैं। यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के जितने भी दस्तावेज हैं इन्हीं भाषाओं में प्रयोग किए जाएंगे, इन्हीं भाषाओं में लिखे जाएंगे और इन्हीं भाषाओं में प्रस्तुत किए जाएंगे, इन्हीं छह आधिकारिक भाषाओं में। इसके अलावा बात करते हैं दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रमुख अंग की। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र चार्टर के अध्याय तीन में, है ना, अनुच्छेद सात में इसके छह अंग स्थापित किए गए हैं। पहला है महासभा, दूसरा है सुरक्षा परिषद, तीसरा है आर्थिक और सामाजिक परिषद, चौथा है न्याय परिषद और छठा पांचवा है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और छठा है सचिवालय। दोस्तों ये संयुक्त राष्ट्र से संघ से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट थे। नेक्स्ट वीडियो में हम महासभा, सुरक्षा परिषद यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के छह जो महत्वपूर्ण अंग हैं उनके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो चुकी है, इसलिए आज वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आई होप मैं आप सभी को डाउट को क्लियर कर पा रहा कर पाया हूँ इस वीडियो में। तो अगर इसके अलावा भी आपको कुछ डाउट है तो दोस्तों मेरे प्यारे विद्यार्थियों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हार्डली रिक्वेस्ट से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसे अपने दोस्तों को शेयर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।